So finally my hero academia का चैप्टर नंबर 419 आ गया। एंड मैं सच बता रहा हूँ, ये चैप्टर बाकी चैप्टरों से थोड़ा बड़ा है, लेकिन भाई साहब जो हुआ है इस चैप्टर में मजा आ गया। सो, बिना टाइम वेस्ट करते हुए चैप्टर रिव्यू स्टार्ट कर देते हैं। सो, ये चैप्टर वहीं से स्टार्ट होता है जिधर लास्ट चैप्टर एंड हुआ था, जिधर shigaraki को ऑल फॉर वन के द्वारा निगल लिया जाता है। और सिर्फ इतना ही नहीं, लिटिल मिडोरिया को भी नेवर एंडिंग अबेस फेंक देता है। तभी ये स्टोरी कट हो जाती है एंड हमें देखने को मिलता है जिधर shigaraki भी अबेस में गिरता चला जा रहा है। हाउएवर मिडोरिया का पूरा शरीर टुकड़े टुकड़े होने लगा था, मानो उसकी क्वर्क उस पे ही अटैक कर रही हो। और shigaraki भी धीमे धीमे करके छोटे छोटे टुकड़ों में बिखरने लगा था, जिधर ऑल फॉर वन उसके फेस के तरफ देखकर बोलता है कि जितने भी shigaraki ने डिसीजन लिए हैं वो उसके नहीं थे। तो यानी shigaraki को अपनी पूरी जिंदगी भर यही लग रहा था कि वो है जो ये सारे डिसीजन ले रहा है, बट ऐसा नहीं था। तभी all for one further explain करते हुए बोलता है कि वो अपने लाइफ में दो बार असफल हुआ है वन फॉर ऑल को हासिल करने में। फर्स्ट टाइम वो फेल हुआ था लैरिट से, देन सेकंड टाइम उसके सक्सेसर से गैन ए के ए एन। और इनके एनकाउंटर के बाद उसको ये रियलाइज हो गया था कि उसके पास स्ट्रेंथ तो है लेकिन आयरन विल नहीं। सो नाना शिमुरा को हराने के बाद उसने अपना फोकस चेंज कर लिया था एंड वो मेंटली वीक पर्सन की तलाश में लग गया था ताकि से वो उस पर कंट्रोल कर पाए एंड उसको आयरन विल का वेसल बना पाए। और इसी के साथ हमें और मेमोरीज दिखाई जाती है, बट इस बार ये मेमोरीज ऑल फॉर वन की होती है, जिधर वो एक्चुअली में shigaraki के फादर के साथ बहुत अच्छे से बात कर रहा होता है एंड उनको कन्विंस भी कर रहा होता है टू हैविंग सेकंड चाइल्ड। अब वो ऐसा इसलिए बोलता है ताकि से वो हाना के ऊपर कंट्रोल कर पाए, बट जब वो कोटोरो का दोस्त बना था तो वो ऑलरेडी काफी बड़ी हो चुकी थी ऑल फॉर वन के प्लान के लिए। सो, इस वजह से shigaraki का जन्म हुआ। तो यानी all for one technically responsible है टेनको के वजूद का। भाई कसम खा के कह रहा हूँ, इधर सारी चीज कुछ अलग लेवल पे चल रही है। सो, वो पूरा कंट्रोल पा लेता है shigaraki के लाइफ के ऊपर and he makes sure everything की सारी चीजें उसके हिसाब से चले and he also control every single step. And all for one Tenko के पास होता है जब उसका जन्म हुआ था। Then we saw all for one उसके सारे दोस्तों को बोलता है कि वो सभी टेनको से दूर रहे। एंड हमें नेक्स्ट पेज में दिखाया जाता है कि ऑल फॉर वन टेनको की रियल क्वर्क स्टील कर लेता है एंड रिप्लेस कर देता है डिसइंटीग्रेशन क्वर्क से, जो कि उसकी पूरी इंटायर लाइफ बर्बाद कर देती है। और इसी के साथ shigaraki को रियलाइज हो जाता है कि वो अपनी पूरी जिंदगी भर किसी का पपेट बना घूम रहा था एंड वो अपनी गर्दन को काफी बेरहमी से नोचता है एंड उसी के साथ shigaraki इस दुनिया को छोड़कर चला जाता है। जी हाँ, Shigaraki is dead. और मरने से पहले उसके आंखों के सामने उसकी जितनी भी मेमोरीज थी वो उसको दिखाई देती हैं। इसी के साथ मिडोरिया इमेजिनरी वर्ल्ड से निकल के रियल वर्ल्ड में आ जाता है एंड वो जैसे ही लैंड करता है जमीन पे वो अपनी हारी हुई आवाज से बोलता है Yuichi is no longer here. तभी एक धुएं के बादल के पीछे से Shigaraki निकलते हुए आता है, बट जो माइंड एंड सोल होती है वो ऑल फॉर वन की होती है एंड now वो और भी ज्यादा खतरनाक दिख रहा होता है। तभी वो मिडोरिया की तरफ बढ़ने लगता है एंड वो बोलता है कि फिजिक डैमेज के चक्कर में ये बॉडी नहीं रेज कंटेन करके रखी है और ना ही इसमें कोई नफरत बची है और ना ही इसमें अब डिसइंटीग्रेशन क्वर्क है। तो इसी के साथ ये कंफर्म दिला दिया है ऑल फॉर वन ने कि Shigaraki मर चुका है एंड अब उसका भाई भी वन फॉर ऑल का पार्ट नहीं रहा। सो अब फाइनली इस पूरी दुनिया के ऊपर कब्जा कर सकता है। और ये सुनने के बाद हमारे हाफ डेड इजुकू में थोड़ी जान आ जाती है एंड वो कोशिश करता है खड़े होने की, बट अचानक से बहुत जोर का पेन होता है उसे। बट ये पेन कोई मामूली पेन नहीं था और ना ही कोई हड्डी टूटने का पेन, ये दर्द था उसके हाथ ना होने का। यस, इजुकू ने अपने दोनों हाथ गवा दिए जब वो Shigaraki को रोक रहा था पिछले चैप्टर में। और इसी के साथ नाना शिमुरा की भी थ्योरी प्रूफ हो जाती है। नाउ मिडोरिया सेकंड पर्सन है ओवरऑल के बाद जिसके दोनों हाथ जा चुके हैं। तो अब जैसे कि ऑल फॉर वन को पता चल गया था कि मिडोरिया अब कुछ भी नहीं बिगाड़ पाएगा उसका, तो वो अपना हाथ बढ़ाता है मिडोरिया को फिनिश करने के लिए। तभी पीछे से सरप्राइज अटैक होता है ऑल फॉर वन के ऊपर, बट उससे पहले ऑल फॉर वन मिडोरिया से बोलता है कि लोग कहा करते हैं कि इंसान ताकतवर तब बनता है जब वो कुछ खो देता है, बट तुम्हारे पास शुरुआत से कुछ नहीं था। यार मानना तो पड़ेगा ऑल फॉर वन डायलॉग बाजी काफी अच्छे से कर लेता है। सो हमें ऑल फॉर वन के पीछे दिखाई देता है सोरो, जो कि अपने पट्टियों से ऑल फॉर वन को जकड़ लेता है एंड वो मिडोरिया की तरफ चिल्लाते हुए बोलता है कि तुम फिक्र मत करो, हम हैं तुम्हारे साथ। तभी बाकी के हीरोज भी फाइट ज्वाइन कर लेते हैं और साथ ही साथ में इजुकू के पीछे एक बंदा आके खड़ा हो जाता है एंड बोलता है सॉरी इजुकू, हम थोड़ा लेट हो गए हैं। तभी हमें दिखाई देता है none other than class one A home room teacher Aizawa, वो भी अपने एक टांग के साथ through a wrap gate portal. और इसी के साथ ये चैप्टर हो जाता है यहीं पर ही खत्म। वेल एक्चुअली में ये चैप्टर में काफी सारी चीजें हुई हैं जो कि लिटरली टू बी ऑनेस्ट एक अनदर लेवल पे है। और जब Shigaraki का हमें पता लगता है कि वो आखिरकार इस दुनिया में कैसे आया, टू बी ऑनेस्ट मुझे ब्लीच की फीलिंग आ रही थी जैसे इचिगो एंड आइजन की कहानी थी। तो जैसे कि आप सभी को पता है कि Shigaraki मर चुका है, तो उसके आत्मा के शांति के लिए लाइक करना मत भूलिएगा और प्लीज सब्सक्राइब भी कर देना। तो मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट मांगा चैप्टर रिव्यू के साथ। अंटिल सायोनारा।